जो सच्ची मेहनत से पढ़ता है वही सफलता की पहली सीढ़ी चढ़ता है। Hello everyone, welcome back to Step Up Academy. मैं Mayank Plaiwal, आपका accountancy का मेंटर, और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं class 12 accountancy part B financial statement analysis का chapter number 1 financial statements of a company का ओवरव्यू। तो चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले इस चैप्टर के अंदर बच्चों हमें क्या-क्या पढ़ना है इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे कि इसका नाम ही साउंड कर रहा है financial statements of a company, तो इस चैप्टर में आपको बताया जाएगा कि कंपनी के financial statements कौन-कौन से होते हैं और कैसे बनाए जाते हैं। तो अगर मैं बात करूं कि कौन-कौन से financial statements हमको प्रिपेयर करना है, तो बच्चों सबसे पहले आपको पढ़ाया जाएगा balance sheet. उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस पता लगाने के लिए यहां पर बनाया जाता है statement of profit and loss. इसके अलावा एक नोट्स टू accounts भी हमारे पास Financial Statement का पार्ट होता है जिसके अंदर डिटेलिंग की जाती है। मतलब जो balance sheet और statement and profit and loss आप बनाएंगे उसके जो डिटेल में इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको कहां से मिलती है, नोट्स टू अकाउंट से। और इसके अलावा बच्चों एक स्टेटमेंट आपको और बनाना पड़ता है, cash flow statement. एक ऐसा स्टेटमेंट जो कि आपको यह बताएगा किस हेड से आपकी कंपनी में कैश का इनफ्लो हो रहा है और किस हेड पे आपका कैश का आउटफ्लो हो रहा है। तो यहां पर बच्चों सबसे पहले आपको स्टार्ट कराया जाएगा balance sheet से। तो हम यहां पर आपको बताने वाले हैं कि balance sheet का मतलब क्या होता है और balance sheet कैसे बनाई जाती है। तो जो balance sheet बनाने का फॉर्मेट है ना बच्चों, वो हमको यहां पर गिवन है schedule 3 of the companies act 2013 के अकॉर्डिंग। तो उस फॉर्मेट को ही आपको फॉलो करना है और चूंकि वो फॉर्मेट एक्ट ने आपको दिया है तो आप उसका एक भी वेरिएबल ऊपर नीचे नहीं कर सकते। तो जैसे ही आपके साथ balance sheet का फॉर्मेट डिस्कस कर लिया जाएगा, उसके बाद बच्चों हम लोग डील करेंगे कि उस balance sheet के अंदर कौन-कौन से हेड और कंटेंट्स होते हैं, मतलब उस balance sheet को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, किस अकाउंटिंग वेरिएबल को balance sheet में कहां दिखाया जाता है। Balance sheet कंप्लीट करने के बाद बच्चों हम चलेंगे अपने अगले Financial Statement की तरफ और प्रॉफिट एंड लॉस पता लगाने के लिए आप बनाने वाले हैं statement of profit and loss. तो यहां पर सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि statement of profit and loss exactly होता क्या है। इसका भी हमें फॉर्मेट गिवन है as per schedule 3 of the companies act 2013। उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग ही आपको statement of profit and loss बनाना है। ये क्लास 11 जैसा नहीं है कि ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते वक्त आप किसी भी अकाउंटिंग वेरिएबल को कहीं पर भी पुट कर देते थे। यहां पर बच्चों इसका एक कंप्लीट अपने आप में फॉर्मेट है, उस फॉर्मेट को ही हमको फॉलो करना है और जैसे ही हम उस फॉर्मेट के ऊपर डिस्कशन कर लेंगे उसके बाद आपको सिखाया जाएगा statement of profit and loss कैसे बनाया जाता है, किस हेड को कहां मेंशन किया जाता है, किस सब हेड को कहां मेंशन किया जाता है। इसके बाद बच्चों जैसे ही हम अपना statement of profit and loss तैयार कर लेंगे तो मैंने आपको बताया कि आपको बनाना होता है नोट्स टू accounts और इसके अलावा cash flow statement. इन टॉपिक्स को कवर करने के बाद बच्चों अगला जो आपका यहां पर टॉपिक रहेगा वो है कि आपका ऑपरेटिंग साइकिल। तो यहां ऑपरेटिंग साइकिल क्या होती है, किस तरीके से ऑपरेटिंग साइकिल कैलकुलेट किया जाता है, इस पर डिस्कशन किया जाएगा। उसके बाद एक और टॉपिक है इसमें बच्चों, disclosure of debenture issued as collateral security. तो जब कभी भी डिबेंचर्स को इशू किया जाता है एज कोलेटरल सिक्योरिटी, उसको किस तरीके से Financial statements में प्रेजेंट किया जाता है, ये हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। और लास्ट में बच्चों हमारा एक और टॉपिक होता है current maturities of long term debt. तो बच्चों ये वो टॉपिक्स हैं जिन टॉपिक्स को हमें इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर कवर करना है। तो ये सारी चीज़ें डिटेल में मैं आपको बताऊंगा वीडियो में, और उस वीडियो की जो लिंक है वो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आप सभी लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाइए और इस वीडियो को देखने के बाद उस लिंक पे क्लिक करिए, वहां पर मैं यही सारी चीज़ें आप लोगों के लिए लेकर आया हूं बहुत ही डिटेल में। तो मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।